नमस्कार दोसktóry फिस टी पी अपने आप को इंस्टाल करकेenneht कभी भी तो आगर आप को पुछ उसको कर सकते हैं आज की वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ बट उससे पहला अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पले चैनल को लाइक करदें, सब्सक्राइब करदें और शेर करदें दोस्तों तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पर मैंने अपना अकाउंट जो अपन कर लिया है तो जब भी मैं यहाँ पर लॉग इन कर रहा हूं अपना फोन नंबर डाल के जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूं तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अपना फोन नंबर डाल दिया और डालने वाद जैसे मैं यहाँ पर कंटिन्यू कर रहा हूं आपको क्या करना है आपको सिंप्ली बात में बतादे तो आपको करना है डाटा के लियर जैसे भी आप कर सकते हैं तो वह जहाइए आप Settings से जा के कर सकते हैं यहाँ पर आपसे Short Cut Trick से आप कर सकते हैं बड़ मैं यहाँ पर Short Cut का ज्यादा साहरा ले रहा हूँ तो यहां से मैं इसका से सबसे पहले कर देता हूँ clear data और जैसे मैं यहाँ पर इसका clear data कर देता हूं उसके बाद फिर मैं इसको back करता हूं और back करने बाद मैं इसके सारे permissions on कर देता हूं क्योंकि कई बार permissions बंद होने के कारण भी जो है OTP problem या फिर login problem होता है तो यहाँ से OTP problems भी आप इसी तरह के से आप fix कर सकते हैं तो और इसके बाद मैं चलता हूं सबसे फिर से अपने Amazon app पर जहां पर मेरा Amazon app है और फिर से मैं उसको clear ओ जो है वो open कर लेता हूं तो open करने बाद दोस्तों चलिए अब देखते हैं क्या होता है यहाँ पर तो यहाँ पर फिर से जो है मैं इसको जो है कर लेता हूं already पर click और यहाँ पर login customer क्योंकि मैं नया account बना नहीं रहा हूं क्योंकि मेरा पहले से account बना हुआ है और मैं को login problem होड़ी थी तो फेसे मैं अपना number यहाँ पर paste कर देता हूं जो कि मैंने शुरू से ही कर रहा था जो कि अभी incorrect बता रहा था तो कि मैंने copy कर रखा था phone number तो मैं फेसे मैंने यहाँ पर इसको लगा दिया कि मेरे कोई phone number याद नहीं है तो मैंने खुद उसको copy करके रख रखा है अब मैं यहाँ पर simply इसको कर देता हूं continue और अब देखते हैं कि हाँ तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि अब मेरे जो है phone number incorrect नहीं दिखा रहा है जो कि पहले दिखा रहा था और अब मैं यहाँ पर डपना डाल देता हूं password अगर दोस्तों आपको password यह और forget password आप करना चाह देखते हैं कि अब यह असल में login होता है यह फिर से problem दिखाता है तो आप देख सेते हैं यहाँ पर मेरा login हो चुका है बिल्कुस safe तरीके से और जो मेरा login problem था मैंने उसको भी जो है fix कर दिया है declare data करके तो आप भी इस तरीके से कर सकते हैं अगर आप कई भी login में problem आरी है मत कैसे उसको fix कर सकते हैं अब आपसे मुलाकात होगी दोस्तों नेक्स्ट टूडियो में तब तक लिए दोस्तों नमस्कार